एक समय था जब पॉलिटिक्स का मतलब होता था कमीशन। एक समय था पॉलिटिक्स का मतलब होता था भ्रष्टाचार, अनाचार, कुर्सी से चिपकना, लोगों को धोखा देना, खुद मेवा खाना। मोदी जी ने इस संस्कृति को बदल डाला। कमीशन के बजाय मिशन बना करके देश की सेवा में जुट गए। भ्रष्टाचार समाप्त किया, लोगों को सेवा भाव से कुर्सी पर आने दिया, सेवा के साथ चलो और विकास की नई रणनीति के तहत विकास के कार्य में जुटो, यह मोदी जी ने कहा। आज भारत की राजनीति की संस्कृति बदल गई है। congress पार्टी के लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि अब हम राजनीति में करेंगे तो करेंगे क्या, क्योंकि हम तो आए थे मेवा खाने, हम तो आए थे देश के नाम पर परिवार की सेवा करने, हम तो आए थे वंशवाद को बढ़ाने, हम तो आए थे अपने घर को भरने। लेकिन मोदी जी ने गुजरात की जनता को और भारत की जनता को आगाह करा दिया कि अब मेवा खाने वाले नहीं रहेंगे, सेवा करने वाले रहेंगे। बाकी सभी पार्टियां, कोई नेशनल पार्टी नहीं रह गई, कोई राष्ट्रीय पार्टी नहीं रह गई। और मैं पूरी जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूं, congress भी सिकुड़ गई, congress भी कमजोर होकर के सिकुड़ गई, और न ये अब राष्ट्रीय पार्टी रह गई है, न ये भारतीय पार्टी रह गई है। अब ये सिर्फ भाई बहन की पार्टी है, बाकी सब ताली बजाओ थाली बजाओ छुट्टी पाओ, तुम्हारा कोई काम नहीं है। वंशवाद की राजनीति। जम्मू कश्मीर देखो, पीडीपी नेशनल कॉन्फ्रेंस परिवार की पार्टी। पंजाब में आओ, शिरोमणि अकाली दल परिवार की पार्टी। हरियाणा में जाओ, चौटाला का परिवार, परिवार की पार्टी। उत्तर प्रदेश में जाओ, 24 करोड़ का प्रदेश, समाजवादी पार्टी परिवार की पार्टी, स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव और अखिलेश की पार्टी। बिहार में आओ, आरजेडी, लालू यादव, तेजस्वी यादव परिवार की पार्टी। बंगाल में जाओ, पीसी भाईपो, ममता और उसका भतीजा अभिषेक परिवार की पार्टी। झारखंड में जाओ, शिबू सोरेन, हेमंत सोरेन, झारखंड मुक्ति मोर्चा परिवार की पार्टी।
उड़ीसा में जाओ, बीजू पटनायक परिवार की पार्टी, व्यक्ति की पार्टी। आंध्र प्रदेश में जाओ, जगनमोहन की पार्टी, वाईएसआर परिवार की पार्टी। आप तेलंगाना में जाओ, केसीआर केशव चंद्रशेखर राव, तेलंगाना राज्य समिति, टीआरएस, खुद मुख्यमंत्री, बेटा मंत्री, दामाद मंत्री, बेटी एमपी की कैंडिडेट, पोता आना बाकी है, बाकी सारा परिवार की पार्टी। तमिलनाडु जाओ, स्टालिन, डीएमके परिवार की पार्टी। अभी ये शिवसेना भी टूट करके शिवसेना बची, नहीं तो यह भी परिवार की पार्टी हो गई थी, यह भी हमको ध्यान में रखना है। अब जाकर के जब शिंदे साहब आए हैं तो उन्होंने विचार की बात की और परिवार की पार्टी टूटी। और एक समय आपको मालूम होगा, यही अखिलेश बोलता था कि ये तो मोदी टीका है, ये तो BJP का टीका है। अब चुपके चुपके खुद लगवा लिया, खुद लगवा लिया और दूसरों को बोला कि ये न लगाओ। ऐसे नेताओं को रहना चाहिए क्या? ऐसे राजनेताओं को रहना चाहिए क्या? ये congress पार्टी के लोग बोलते थे कि we are not guinea pigs, हमारे ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहे हो तुम, तुम हमारे स्वास्थ्य से खिलवाड़ कर रहे हो। आज 217 करोड़ डोजेज लगा है। ये हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी थे जिन्होंने सीधे पुतिन से बात की, जिसने सीधे जेलेंस्की से बात की और जिन्होंने युद्ध को रुकवाया और 22,000 बच्चों को सुरक्षित निकाल करके भारत पहुंचाया, जिसमें 2,000 बच्चे गुजरात के भी थे। कि मीडिया इन बातों को नोट करे कि हमने आपके सामने आकर के कोई इधर उधर की बात नहीं की है, हमने वो बात की है जो गुजरात की धरती से आगे बढ़ा है और विकास में नया आयाम जिसने लिखा है, उस सारी बातों को हम आपके सामने रख रहे हैं। लेकिन मित्रों, ये गौरव यात्रा सिर्फ द्वारकाधीश की गौरव यात्रा नहीं है। ये गौरव यात्रा सिर्फ गुजरात की गौरव यात्रा नहीं है। ये गौरव यात्रा देश के गौरव यात्रा की है। और ये देश के गौरव यात्रा इसलिए है कि ये गौरव जो दुनिया में स्थापित करने में भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री ने कार्य किया है, उसकी गंगोत्री भी गुजरात की धरती है, ये भी हमको याद रखना चाहिए। मित्रों, मोदी जी ने सिर्फ देश को की सेवा ही नहीं की है, मोदी जी ने सिर्फ देश में नए आयाम ही स्थापित नहीं किए हैं, मोदी जी ने देश की राजनीति की संस्कृति बदल डाली है, ये हमको ध्यान में रखना चाहिए।